Hello everyone, welcome again in learn with Dhritiman. हम आज स्टार्ट कर रहे हैं क्लास सेवन चैप्टर नंबर वन। तो अभी तक जो क्लास सिक्स है वो आपकी कंप्लीट हो चुकी है। क्लास सेवन पे हम चल रहे हैं और बहुत जल्दी ही हम इसको भी कंप्लीट कर देंगे। तो चलिए बिना देरी के इसको स्टार्ट करते हैं। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज़ इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए हो सके तो, है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं। पृथ्वी का वह मंडल जहां जीवन पाया जाता है। पृथ्वी का वह मंडल जहां जीवन पाया जाता है क्या कहलाता है? वो क्या कहलाता है? जैवमंडल कहलाता है। और पृथ्वी का ठोस सतह जो होती है वो क्या कहलाएगी? स्थल मंडल कहलाएगी। जलीय भाग जो होता है वो क्या कहलाएगा? जलमंडल कहलाएगा। और धरातल से ऊपर जो वायु वाला भाग है वो क्या कहलाता है? वायुमंडल कहलाता है। और इन तीनों के संपर्क में आने से क्या बनता है? जैवमंडल बनता है, है ना। तो तीनों, अच्छा एक बात और, क्या पृथ्वी के संपूर्ण भाग में, क्या पूरे पृथ्वी पर हर एक जगह पर जीवन है? नहीं है, बिल्कुल नहीं है। जैसे कि ध्रुवीय क्षेत्र हैं जो बहुत ज़्यादा मरुस्थलीय हैं, जहाँ पे वनस्पति भी नहीं होती है, वहाँ कोई जीव भी नहीं पाया जाता है, तो वहाँ पर जीवन थोड़ी है, नहीं है ना। क्यों जीवन नहीं है? क्योंकि वहाँ जो स्थल मंडल है, जल मंडल है, वायुमंडल है, इनका सामंजस्य नहीं है, इनमें संतुलन नहीं है, तो इस वजह से वहाँ क्या जैवमंडल भी नहीं बन पाया है। तो जैवमंडल पृथ्वी का संपूर्ण भाग जैवमंडल में नहीं आया जाता, कुछ हिस्सा ही इसका जैवमंडल माना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जैविक तथा अजैविक पर्यावरण के पारस्परिक संबंधों को क्या कहते हैं? जैविक तथा अजैविक पर्यावरण के पारस्परिक संबंधों को क्या कहते हैं? तो बताइए क्या कहते हैं? इसको कहते हैं पारितंत्र। इसको क्या कहा जाता है? पारितंत्र कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। खाद्य श्रृंखला क्या है? खाद्य श्रृंखला क्या है? पारिस्थितिक तंत्र में जीवों की परस्पर भोज्य निर्भरता प्रदर्शित करते हैं। पारिस्थितिक तंत्र में जीवों की परस्पर भोज्य निर्भरता प्रदर्शित करते हैं। इसका मतलब क्या हुआ? इसका चलो एक डायग्राम से देखते हैं इसको। खाद्य श्रृंखला का एक छोटा सा डायग्राम है। इसमें क्या है, ये आपका सूर्य है, ये आपका जल है, ये एक तरीके से जैवमंडल के जो पहले जो पायदान है वो है, जो पेड़ पौधे हैं वो हैं, क्या कहलाते हैं? उत्पादक, क्योंकि ये एनर्जी को डायरेक्टली जो सोलर एनर्जी है, जो डायरेक्ट जो पर्यावरण है उसका यूज कर पाते हैं, तो इनको उत्पादक कहा जाता है। और उत्पादक प्राथमिक उपभोक्ता जो सामान्यतः शाकाहारी होते हैं, जैसे खरगोश हो गए, हिरण हो गए, कीट पतंगे हो गए, जो इनके ऊपर निर्भर होते हैं। फिर इनको खाने वाले क्या होते हैं? सर्वाहारी होते हैं, और साथ में वो क्या होते हैं, शाकाहारी का भी कई बार काम करते हैं, तो वो द्वितीयक उपभोक्ता हो गए। जो इनको खा जाते हैं वो क्या हो गए? तृतीयक उपभोक्ता हो गए, जो पूर्णतः मांसाहारी होते हैं। और जब ये इनके खत्म हो जाते हैं, मर जाते हैं तो इनका शरीर वापस मिट्टी में तब्दील होकर अपघटकों में चेंज हो जाता है और वो वापस से पोषक तत्वों के मार्फत कहाँ पहुँच जाता है? वापस से उत्पादकों के पास पहुँच जाता है। तो ये जो सर्कल है, ये जो सर्कल जो चलता है, इसको खाद्य श्रृंखला कहा जाता है। इसको क्या कहा जाता है? खाद्य श्रृंखला कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पर्वत किसे कहते हैं? पर्वत किसे कहते हैं? तो देखिए हर चीज की एक परिभाषा होती है। तो पर्वत की क्या परिभाषा है? ऐसे स्थान जो प्राकृतिक तौर पर आसपास के स्थानों से 600 मीटर अधिक ऊंचे होते हैं। ऐसे स्थान जो प्राकृतिक तौर पर आसपास के स्थानों से 600 मीटर से अधिक ऊंचे होते हैं वो क्या कहलाते हैं? पर्वत कहलाते हैं। पर्वत का जो नीचे भाग होता है वो चौड़ा होता है और ऊपर की तरफ क्या होते हैं? सक्रिय होते हैं। सक्रिय भाग को क्या कहते हैं? पर्वत की चोटी कहा जाता है। ठीक है, और जैसे कि माउंट एवरेस्ट क्या है? एक पर्वत का चोटी ही तो है जो सबसे ऊंची पर्वत चोटी 8848 मीटर ऊंची है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रशांत महासागर में स्थित मोनाकी पर्वत समुद्र तली से कितना ऊंचा है? प्रशांत महासागर में स्थित मोनाकी पर्वत समुद्र तली से कितना ऊंचा है? तो कितना ऊंचा है? 10,205 मीटर। अधिकांशतः जो इसका भाग है वो जलमग्न है, मतलब मैक्सिमम जो इस पहाड़ मोनाकी जो पहाड़ है इसका जो अधिकांश हिस्सा है वो जलमग्न है। अच्छा, इसमें एक जो चीज और है वो भी आप ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर कहा गया है समुद्र तली। समुद्र तली का मतलब जो उसका बॉटम हिस्सा है, जो उसका निचला हिस्सा है, वहां से इसकी ऊंचाई देखी गई है। जबकि माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कहाँ से नापी जाती है? समुद्र तल से। समुद्र तल यानी समुद्र का जो ऊपरी जो हिस्सा है जल का, उस स्थल से हम उसकी ऊंचाई नापते हैं, तो वो 8848 मीटर पड़ती है। लेकिन ये कहाँ से नापा गया है? समुद्र तली से नापा गया है। तली और तल में कंफ्यूज मत होइएगा। तो ये कहाँ से नापा गया है? समुद्र तली से नापा गया है। और इसका मैक्सिमम हिस्सा चूंकि पानी के अंदर ही रहता है तो ये माउंट एवरेस्ट से बहुत नीचा रह जाता है, तो इसकी ऊंचाई लेकिन समुद्र तली से कितनी है? 10,205 मीटर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। पर्वत का पवनमुखी भाग किसे कहा जाता है? पर्वत का पवनमुखी भाग किसे कहा जाता है? तो देखिए इसके पहली बात तो अगर इसको नॉर्मल बात करें तो पर्वत के जिस तरफ बादल वर्षा करते हैं, एक्चुअल में क्या होता है पर्वत के दोनों साइड में मतलब देखा जाए तो हमेशा ऐसा नहीं होता है कि एक जैसी बारिश होती है, एक हिस्से में ज़्यादा बारिश होती है और दूसरे हिस्से में कम होती है। चलो इसको एक डायग्राम से देखते हैं। ये जो आपके पास डायग्राम है इसमें दिखाया जा रहा है इस साइड का जो हिस्सा है, इस साइड से बादल आ रहे हैं, ठीक है, वो इससे टकरा जाते हैं और यहीं पे वर्षा कर देते हैं, ठीक है। तो ये कौन सा भाव हो गया? पवनमुखी ढाल हो गया इसका। और इसके बजाय दूसरा जो क्षेत्र है, अब चूंकि वायु इतना प्रभाव बादलों को उधर नहीं ले जा पा रही है, ज्यादा ऊंचाई होने की वजह से ये ऊपरी भाग आपको पता है पर्वत जितने ज्यादा ऊंचे होंगे उतने ही ठंडे भी होता चला जाता है, तो बादल के असंगठित होकर, ठंडे होकर तुरंत वर्षा कर बैठते हैं, तो आगे जा ही नहीं पाते। तो आगे नहीं जा पाएँगे तो क्या होगा, तो उससे दूसरी साइड का जो हिस्सा है, वृष्टि छाया प्रदेश जिसको कहा जाता है, क्या कहा जाता है, पवन विमुख, पवना विमुखी ढाल भी कहा जाता है, जो वृष्टि छाया से प्रदेश कहा जाता है। यहाँ पे क्या होता है, वर्षा कम होगी, कम होगी ना, और पवन मुखी ढाल पे क्या होगी, ज्यादा होगी। तो इस चीज को आपको समझना होगा। तो पर्वतीय जो क्षेत्र होता है वो भी क्या होता है, वो बादल से वर्षा करने में बहुत सहायक होते हैं, और कैसे होते हैं वो इस डायग्राम से आप समझ सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हिमालय में गद्दी, बकरवाल और भोटिया जनजातियाँ किस मौसम में आती हैं? हिमालय में गद्दी, बकरवाल और भोटिया जनजाति किस मौसम में आती हैं? तो किस मौसम में आती हैं ये? ये आती हैं गर्मियों में। क्यों? क्योंकि ये जो जातियाँ होती हैं ये मौसम प्रवासी जातियाँ होती हैं। तो हिमालय में उस वक्त बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही होती है और इनका मुख्य कार्य क्या होता है, देखिए जो पर्वतीय क्षेत्र होते हैं उसमें हम पहले भी बात कर चुके हैं, इनका जो मुख्य आजीविका के लिए जो मुख्य साधन होता है वो पशुपालन होता है, ठीक है। तो पशुपालन के लिए चारागाह भी चाहिए होता है। तो सर्दियों में स्थिति तो ये होती है कि वहाँ वनस्पति ही नहीं होती, वहाँ पे चारागाह कहाँ से आएँगे। तो गर्मी के टाइम में वहाँ चारागाह होते हैं, तो वहाँ पर गर्मियों में तो ये चले जाते हैं। ये जो गद्दी, बकरवाल और भोटिया जो जनजातियाँ हैं ये क्या मौसमी प्रवासी जातियाँ हैं। गर्मियों में हिमालय क्षेत्रों में होती हैं और सर्दियों में ये कहाँ चली जाती हैं, घाटियों में पलायन कर जाती हैं, ठीक है। तो ये क्या कहलाती हैं, इनका क्वेश्चन कई बार आ भी चुका है। तो गद्दी, बकरवाल और भोटिया क्या है, ये मौसमी प्रवासी जातियाँ हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कम ढाल वाले ऊँचे व चौड़े क्षेत्र जो समतल होते हैं क्या कहलाते हैं? कम ढाल वाले ऊँचे व चौड़े क्षेत्र जो समतल होते हैं क्या कहलाते हैं? तो हम सभी जानते हैं क्या कहलाते हैं, वो पठार कहलाते हैं। क्या कहलाएँगे? वो पठार कहलाते हैं। चलिए देखते हैं। अच्छा, इसमें क्या होता है, निम्न जो पठार होते हैं वो क्या है, कृषि के काम भी आते हैं। और जो ऊँचे पठार हैं, जैसे आपका तिब्बत का पठार है वो तो बर्फीला पठार है, वहाँ पर कृषि तो संभव ही नहीं है। और जो निम्न पठारों में जहाँ कृषि की जाती है उसका कोई उदाहरण अगर भारत में देखा जाए तो कौन से हैं, दक्कन का पठार हो गया, नागपुर का पठार हो गया। पठार सैकड़ों से हजारों मीटर ऊँचे भी हो सकते हैं, ऐसा नहीं है कि वो मतलब बहुत नीचे ही होते हैं, वो सैकड़ों मीटर से हजारों मीटर तक ऊँचे हो सकते हैं। और पठारों में खनिज जैसे लोहा हो गया, कोयला हो गया, ये बहुत ज्यादा अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, समुद्र तल से 300 मीटर से कम और समतल भूभाग क्या कहलाते हैं? समुद्र तल से 300 मीटर से कम ऊँचे और समतल भूभाग क्या कहलाते हैं? क्या कहलाते हैं? मैदान कहलाते हैं। और मैदान कितने प्रकार के होते हैं आपको पता है?
मैदान कितने प्रकार के होते हैं? मैदान होते हैं दो प्रकार के, तटीय मैदान और आंतरिक मैदान। तटीय मैदान क्या होते हैं? जो समुद्र के किनारे पाए जाते हैं, है ना। समुद्र के किनारे जो स्थल भाग होता है वो क्या कहलाएगा? तटीय मैदान कहलाता है। और आंतरिक मैदान क्या होता है? नदियों द्वारा जो मिट्टी जो निक्षेप से बनता है जो मैदान, वो क्या कहलाएगा? आंतरिक मैदान कहलाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। सदावाहिनी या नित्य वाहिनी नदियां किसे कहा जाता है? सदावाहिनी नदियां किसे कहा जाता है? तो वर्ष पर्यंत जो संपूर्ण वर्ष प्रवाहित होती हैं, जैसे कि आपकी गंगा यमुना हो गई, ये क्या है? ये आपकी सदा नीरा या सदावाहिनी या नित्य वाहिनी नदियां हैं। और कुछ मौसम, मौसमी नदियां भी होती हैं, जैसे अपनी राजस्थान की लूणी नदी है, वो क्या होती है? केवल वर्षा के समय बहती है, तो वो क्या कहलाएगी? मौसमी नदी कहलाएगी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नदी बेसिन किसे कहा जाता है? देखिए नदी बेसिन बहुत बार आता है, लेकिन हम लोग क्या है सामान्य तौर पर नहीं जानते, तो इसको अच्छे से देख लीजिएगा। ये क्या होता है? नदी का बेसिन क्या होता है कि स्थल का वह भूभाग जहाँ मुख्य नदी और उसकी सहायक नदी बहती है, वो क्या सारा जो स्थल भाग है वो क्या कहलाएगा? मुख्य नदी का बेसिन कहलाता है। इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। गंगा नदी है, ठीक है, गंगा नदी जहां से स्टार्ट हो रही है, उद्गम हो जहां से हो रहा है, जहां तक बह रही है, उसके बीच में सहायक नदियां भी मिल रही हैं, सोन मिल रही है उसे, चंबल मिल रही है, यमुना मिल रही है। तो अब सोन का जो क्षेत्र है, जहां जहां से सोन बहकर आ रही है, यमुना बहकर आ रही है, और चंबल जहां से बहकर आ रही है, जहां से स्टार्ट होकर एंड हो रही है, वो सारी जगह क्या है? वो सारा ही जगह क्या कहलाएंगी? वो गंगा का बेसिन कहलाएगा। वो क्या कहलाएगा? गंगा का बेसिन कहलाएगा। तो स्थल का वह भूभाग जहां मुख्य नदी यानी गंगा और उसकी सहायक नदियां जैसे यमुना हो गई, सोन हो गई, है ना, चंबल हो गई, ये सब क्या है? उसकी सहायक नदियां हैं। तो उसकी सहायक नदी बहती है, मुख्य नदी का बेसिन कहलाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। समुद्र किनारे स्थल भाग को क्या कहा जाता है? समुद्र किनारे स्थल भाग को क्या कहा जाता है? देखिए हम सभी जानते हैं इसको क्या कहते हैं, तट कहते हैं, लेकिन पारिभाषिक तौर पे इसको जानना जरूरी था, इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को ऐड किया है। ठीक है, समुद्र किनारे स्थल भाग को क्या कहा जाता है? तट कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विश्व का सबसे बड़ा नदी स्थित द्वीप का नाम क्या है? विश्व का सबसे बड़ा नदी स्थित द्वीप का नाम क्या है? ये क्वेश्चन भी बहुत बार रिपीट हो चुका है, इस चीज का ध्यान रखिएगा। जिसका नाम है मांजुली, और ये कहाँ पे है? ब्रह्मपुत्र नदी में है। ठीक है, मांजुली जो द्वीप है वो कहाँ पर स्थित है? ब्रह्मपुत्र नदी के अंदर स्थित है, और ये एसएससी में भी आया है, तो इस चीज को आप मतलब हल्के से मत लीजिएगा, ये बहुत रिपीट होता है, इसको अच्छे से याद रखिएगा, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, द्वीप व प्रायद्वीप में क्या अंतर है? द्वीप व प्रायद्वीप में क्या अंतर है? तो हम सभी जानते हैं जैसा कि द्वीप क्या होता है? द्वीप चारों ओर से जल से घिरा होता है, जबकि प्रायद्वीप जल से तीन ओर से जल से घिरा होता है है ना? तो द्वीप जैसे कि आपका लक्षद्वीप हो गया, अंडमान निकोबार हो गया, ये क्या है? आपके द्वीप हैं। और भारत क्या है? प्रायद्वीप है। क्यों? क्योंकि वो तीन तरफ से जल से घिरा हुआ है। तो आप समझ गए होंगे द्वीप और प्रायद्वीप में क्या अंतर होता है। तो इसी के साथ आपका ये चैप्टर होता है समाप्त। तो मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।